हेलो दोस्तों, मैं हूं हैदर अली, आप सभी का स्वागत है क्लाइमेट इंग्लिश पर। दोस्तों, आज जो हम सीखेंगे वो है future continuous tense negative, यानी नेगेटिव सेंटेंस है। हम सबसे पहले इसकी पहचान देखते हैं। ये वाक्य रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी, रहा होगा पर समाप्त होता है। ये पहचान होती है। हम सेंटेंस देख लेते हैं। I shall not be playing, मैं खेल रहा नहीं रहा हूँगा, मैं खेल नहीं रहा हूँगा। और दूसरा है we shall not be sleeping, हम सो नहीं रहे होंगे। और दिया गया है तीसरा, Rana will not be running, Rana दौड़ नहीं रहा होगा। यानी इसमें हर जगह नॉट लगा है, इसका मतलब ये सेंटेंस नेगेटिव है। और हम इसको और अच्छे समझने के, ऐसा काम जो भविष्य में हो रहा हो और नकारात्मक हो, जो भविष्य में हो रहा हो, नकारात्मक हो और जो कार्य जारी हो, अभी पूरा नहीं हुआ है, इस तरह का सेंटेंस future continuous tense में लगाते हैं। जो नकारात्मक हो वो नेगेटिव हो जाता है। अब इसमें और आगे देखते हैं, they will not be selling their books, वह अपनी पुस्तकें बेच नहीं रहे होंगे। He will not be reading, वह पढ़ नहीं रहा होगा। He will not be reading, वह पढ़ नहीं रहा होगा। Aman will Aman will not be eating food, Aman खाना नहीं खा रहा होगा, खाना नहीं खा रहा होगा। We shall not be playing in the ground, हम मैदान में खेल नहीं रहे होंगे। ये सेंटेंस होता है। हम इसमें रूल देख लेते हैं किसके साथ क्या लगेगा। सबसे पहले रूल होता है नियम वन, आई वी के साथ सेल बी तथा मुख्य क्रिया का I N G form आता है। You he she it they के साथ will be तथा मुख्य क्रिया का I N G form आता है। क्योंकि ये कंटिन्यूअस है इसलिए हमें I N G form इस्तेमाल करना पड़ता है। और जो बी है, बी ये भी जो है क्रिया को जारी रखता है, टेंस में बी लगा लिया जाता है ताकि कंटिन्यूअस को हमें एहसास करा दे। सेल और विल फ्यूचर के लिए लगता है। यह इस तरह से सिद्धांत है। और जो आखिर में हम देखते हैं नेगेटिव सेंटेंस है, तो सेल बी या will be के मध्य नॉट लगाते हैं, मतलब सेल के बाद या विल के बाद नॉट आता है और नॉट आने के बाद बी का हम इस्तेमाल करते हैं। इस तरह हम देखेंगे, I shall not be playing, मैं खेल नहीं रहा हूँगा। इसको हम सेल और सेल और बी के बीच में नॉट लगाते हैं, ये रूल कहता है। सेल बी के बाद नॉट नहीं आता, लेकिन सेल not be आता है। We shall not be sleeping, Rana will not be running, Rana दौड़ नहीं रहा होगा।
They will not be selling their books वह अपनी पुस्तकें बेच नहीं रहे होंगे। इसमें जो कंस्ट्रक्शन होता है, इसको स्ट्रक्चर बोलते हैं हम लोग, या ढांचा बोलते हैं, वो बहुत सिंपल है, लगभग सभी का एक ही होता है, वो एक ही है। सब्जेक्ट होगा, फिर हेल्पिंग वर्ब होगी, अगर नेगेटिव है तो नॉट होगा, और फिर जो उसकी क्रिया की सहायता करता है बी है, और आखिर में उसी सेंटेंस के मुताबिक I N G form first form second form third form इस तरह से इस्तेमाल कर लिया जाता है। तो हम देखते हैं सबसे पहले होता है subject they will helping verb not और फिर बी सहायक क्रिया ये भी है, और मुख्य क्रिया का I N G form और ऑब्जेक्ट है। तो इस तरह इसका स्ट्रक्चर होता है। दोस्तों ये बहुत मतलब कठिन नहीं है, आप वीडियो देखेंगे तो आपको समझ आएगा। आप कंप्लीट वीडियो देखें जिससे बात पूरी समझ में आ जाए। ये छोटे छोटे सेंटेंस है जो समझे रहते हैं, वो आखिर में जाके बड़े सेंटेंसों को आसानी लगा लेते हैं। तो आप पूरी वीडियो देखें। I shall not be playing मैं खेल नहीं रहा हूँगा। We shall not be sleeping हम सो नहीं रहे होंगे। Rana will not be running Rana दौड़ नहीं रहा होगा। They will not be selling their books वह अपनी पुस्तकें, अपनी किताबें बेच नहीं रहे होंगे। Aman will not be reading Aman पढ़ नहीं रहा होगा। बस इतना है। Aman will not be eating food Aman खाना नहीं खा रहा होगा। He will not be reading वह पढ़ नहीं रहा होगा। We shall not be playing in the ground हम मैदान में खेल नहीं रहे होंगे। और वही उतना सादा रूल है। आई वी के साथ सेल भी तथा मुख्य क्रिया का आई जी फॉर्म आता है। You she he it they के साथ विल भी तथा मुख्य क्रिया का I N G form आता है। नॉट के लिए सेल भी या विल भी के मध्य नॉट लगा देते हैं। दोस्तों इसके बाद हम इसका जो है इंटरोगेटिव फॉर्म बताएंगे। हम छोटा छोटा इसलिए बनाते हैं ताकि कोई भी कंफ्यूजन नहीं उत्पन्न हो। हम एक ही बार में एक ही टॉपिक उठाते हैं और नेगेटिव है तो आज पूरा नेगेटिव का एक वीडियो होगी जिससे पूरी बात समझ में आ जाए, कोई भी कंफ्यूजन नहीं उत्पन्न हो। इस तरह से है। दोस्तों वीडियो पसंद है तो इसे लाइक कर दें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए thank you.